दिल हमारे शरीर का वो ऑर्गन है जो जब से हम पैदा होते हैं और जब तक हम प्राण नहीं त्याग देते तब तक हमारा साथ देता है। चौबीस घंटे दिन रात बिना रेस्ट किए पंपिंग कर रहा है, शरीर के कोने कोने तक खून पहुंचा रहा है, हर सेल में जान को भर रहा है, पूरी नसें, नाड़ियां, धमनियां, हर चीज़ को स्ट्रांग बना रहा है, अंदर से बॉडी को फिट रख रहा है, ऑक्सीजन को लेकर जा रहा है, लेकर आ रहा है। दिल हमेशा सही से काम करता रहे उसके लिए क्या करें? ऐसा क्या करें कि दिल को ताकतवर बना दें? ऐसा क्या करें कि दिल की बीमारियां ना हो? ऐसा क्या करें दिल मजबूत बना रहे? ऐसा क्या करें दिल की पंपिंग हमेशा सही से होती रहे? ऐसा क्या करें दिल के अंदर कोलेस्ट्रॉल जमा ना हो? ऐसा क्या करें ट्राइग्लिसराइड्स ना हो? ऐसा क्या करें दिल जो है शेर दिल बना रहे? ऐसा क्या करें कि दिल जो है वो धड़कता रहे और कभी भी दिल अचानक से धोखा ना दे, दिल को अचानक से कोई भी हार्ट अटैक ना आए, दिल को कैसे बचा कर रखें, उसके लिए ऐसा क्या सेवन किया जाए? तो उसके लिए मैं पहली चीज़ बताऊंगा, lauki ka juice, घीए का जूस। अगर आप रोज़ सुबह खाली पेट पीना शुरू कर देते हैं तो ये आपके दिल को जवां बनाकर रखने के लिए काफ़ी है। अकेला हजारों दवाइयों के बराबर है। लेकिन एक ही शर्त है, लौकी कड़वी नहीं होनी चाहिए। इसलिए जब भी lauki ka juice पिएं तो पहले उसको ऊपर से काट कर चबा कर देख लें, अगर वो कड़वी हो तो उसका जूस नहीं निकालना, वरना उसमें इंजेक्शन लगा हुआ लौकी वाली जो होती है वो कड़वी होती है और वो आपको नुकसान पहुंचा सकती है। बाकी लौकी फ़ायदे ही फ़ायदे हैं। पेट के लिए रामबाण है लौकी। पेट को ठंडा रखने के लिए, हाजमे को दुरुस्त रखने के लिए, डायबिटीज़ को कंट्रोल रखने के लिए, मोटापा ना बढ़े उसके लिए लौकी जान डाल देती है कि मोटापा कभी भी ना बढ़े और शरीर को फिट कर देती है, हाजमे को दुरुस्त करती है, पेट साफ करती है, फाइबर है और बॉडी के टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है, मूत्र रोग नहीं होते, सारे जहरीले विषैले तत्व बाहर हो जाते हैं। और यहाँ तक कि ये दिल की धमनियों को भी साफ करती है और ये आपकी जो कोलेस्ट्रॉल है या ट्राइग्लिसराइड्स है इसको बाहर निकालने में मदद करती है। तो अगर आप चाहते हैं कि दिल को सदा जवान बनाए रखना है, बुढ़ापे तक भी दिल आपका साथ दे और धोखा ना दे, तो रोज़ सुबह lauki ka juice पिया करो। बस लौकी कड़वी नहीं होनी चाहिए। इसे रोज़ाना डाइट में शामिल किया जा सकता है और इसके आधे घंटे तक कुछ ना खाएं। lauki ka juice पीना शुरू करो, आप चंद दिनों में देखोगे क्या प्रभाव पड़ा, क्या फ़र्क पड़ा। लौकी जैसी चीज़ हो नहीं सकती। जिन लोगों को पेट खराब रहता है, हाजमे की प्रॉब्लम है, जो कोई भी भोजन नहीं पचा सकते, अगर आप उसे लौकी दे दो तो वो तुरंत पचा लेता है। तो इसका मतलब क्या होगा, ये हल्की है, हाजमे लायक है, हज़म करती है, एल्केलाइन है, बॉडी को क्षारीय माहौल देती है और बॉडी में से जहरीले तत्व बाहर निकालते हैं। जिसको पेशाब ठीक से ना आता हो, पेशाब रुक रुक कर आता हो, पेशाब की तकलीफ़ें हो, पेशाब में जलन हो, पेशाब एसिडिक हो, जल कर आता हो, लग कर आता हो, पेशाब में पथरी की शिकायत हो, lauki ka juice पीना शुरू कर दो, सब बाहर, सबको बाहर फेंक देगी। पेशाब मूत्र ऐसे आएगा, एकदम से फर्र से बाहर निकलेगा। पेट ऐसा साफ होगा, हाजमा बिल्कुल दुरुस्त रहेगा और दिल की बीमारियां तो दूर होंगी होंगी। खून जो है वो कभी भी ज़्यादा गाढ़ा नहीं होगा। लौकी शरीर में जान भरे रखती है। इसलिए अगर आप चाहते हैं कि आपका दिल लंबे समय तक आपका साथ दे और आपको बीच में धोखा ना दे, तो lauki ka juice पिए।